इस वीडियो में बेटा हम लोग पेज नंबर एट साइंस की वर्कशीट प्लांट का सॉल्यूशन करने जा रहे हैं और ये कॉन्सेप्ट ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं ना, फिर से हम लोग फिर से एक बार रिपीट करने जा रहे हैं इस चीज़ को। तो देखिए, सबसे पहला हमें ऑलरेडी पता है हमें क्या करना है, हमें गिवन ऑब्जेक्ट्स को आइडेंटिफाई करना होता है, वो ऑब्जेक्ट अपना खुद का इंट्रोडक्शन देता है, उसके बाद से हमें गिवन ऑप्शंस में से आइडेंटिफाई करना होता है कि वो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट कौन सा है, नेचुरल है या मैन मेड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, हमारा गिवन ऑब्जेक्ट आइडेंटिफाई करते हैं। ये देखिए, ये हमारा गिवन ऑब्जेक्ट है। कौन सी इमेज है बेटा ये? What is this? This is a book. अब देखिए, बुक अपना इंट्रोडक्शन कैसे देगा? तो बुक क्या कहेगा बेटा? बुक कहेगा I am a book, I am a book. Book क्या कहेगा बेटा? I am a book. अब बताइए बुक क्या है? बुक जो है नेचुरल होगा कि मैनमेड होगा? तो बुक किसने बनाया? बुक नेचर ने बनाया है क्या? गॉड ने बनाया क्या? नहीं बनाया ना। बुक हमने, मैन ने खुद के लिए बनाया, खुद को खुद स्टडी करने के लिए बनाया है। तो बुक जो है बेटा वो हो जाएगा मैन मेड ऑब्जेक्ट। क्या हो जाएगा? Man made object. इसलिए हम लोग मैन मेड ऑब्जेक्ट वाले बबल को फिल कर देंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट ऑब्जेक्ट को देखते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई कीजिए आप सभी, सबके घर में दिखता है ये क्या है? This is a fan. What is this? This is a fan. This is a fan. अब फैन अपना आइडेंट, फैन अपना इंट्रोडक्शन कैसे देगा? कैसे बोलेगा फैन? फैन कहेगा I am a fan, I am a fan, ठीक है, and full stop, I am a fan. अब बताइए फैन क्या है? What is fan? What is a fan? Natural है या मैनमेड है? आप ऑलरेडी जानते हैं बहुत अच्छे से, इसमें ज़्यादा डिस्कशन की नीड नहीं है। फैन नेचर ने नहीं बनाया बेटा, फैन मैन ने बनाया है अपने खुद की फैसिलिटी के लिए ना। तो फैन क्या हो गया? फैन हो गया मैन मेड थिंग। फैन हो गया मैन मेड थिंग, इसलिए हमने मैन मेड वाला बबल फिल कर दिया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आइटम्स को हम आइडेंटिफाई करते हैं। देखिए ये गिवन इमेज कौन सी दिख रही है? चलिए सबके हाउस में अवेलेबल है ये, एवरीडे हम लोग ओपन करते हैं। This is what? This is a, this is what? This is a door. We can say an almirah ना, it's an almirah also. Almirah, it is looking like almirah ना। तो we can write here, what is this? How the almirah can introduce himself? Almirah can say I am an almirah, an almirah, I am an almirah. Okay, I am an almirah. Now tell me, almirah क्या है? नेचुरल है, मैनमेड है? तो कब भैया आप क्लियर क्लियर बता दे बेटा आपको, अलमीरा हंड्रेड एंड वन परसेंट नेचुरल नहीं है। ये गॉड थोड़ी ना बनाया अलमीरा। अलमीरा तो हमने खुद के लिए बनाया ना, हम अपने बहुत सारे आइटम्स ऑब्जेक्ट्स को बहुत सेफली कीप कर सके इसलिए हमने अलमीरा को डिज़ाइन किया। तो अलमीरा क्या हो जाएगा बेटा? अलमीरा एक मैनमेड थिंग है। ओके, चलिए नेक्स्ट इमेज को आइडेंटिफाई करते हैं हम लोग। नेक्स्ट इमेज क्या है? नेक्स्ट इमेज है फ्लावर। क्या है? Flower. This is a flower. अब फ्लावर अपना इंट्रोडक्शन कैसे देगा बताइए तो? फ्लावर क्या कहेगा? I am a flower, I am a flower, F L O W E R, flower. Very important to learn the spellings bit. It is very important to learn the spellings. The spellings should never be wrong, na? Always try to keep too much care on the spellings. What is the spelling of a particular word, na? F L O W L, flower. I am a flower. अब बताइए फ्लावर क्या है? नेचुरल है कि मैन मेड? अपना माइंड यूज कीजिए and tell me, decide which one is, which one is the flower. Flower is, is flower a natural और अ फ्लावर मैन मेड? तो बेटा मैं बहुत क्लियर क्लियर बोलूँ, मैन ने नहीं बनाया ऐसे, ये गॉड ने क्रिएट किया है, गॉड ने बनाया है, नेचर ने बनाया है, इसलिए हम लोग फ्लावर को नेचुरल बोलते हैं और इसलिए मैंने नेचुरल के बबल को फिल कर दिया। ठीक है, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट गिवन आइटम्स को आइडेंटिफाई करते हैं, चलते हैं। क्या दिख रहा है बेटा? ये सबके हाउस में ये भी अवेलेबल है। Every day we use this to switch on the fan and switch off the fan ना। What is this? This is an electric board. It is an electric board. अब ये इलेक्ट्रिक बोर्ड अपना इंट्रोडक्शन कैसे देगा बताइए? I am an electric, T R I C ना, T R I C, electric board, B O A R D, board and full stop. I am an electric board. अब बताइए इलेक्ट्रिक बोर्ड जो है वो नेचुरल है या मैनमेड है? तो आप सब लोग जानते हैं इलेक्ट्रिक बोर्ड किसी गॉड ने नहीं बनाया, किसी नेचर ने नहीं बनाया, ये हमने खुद के लिए बनाया। मतलब मैन ने अपने घरों में इलेक्ट्रिसिटी को कंट्रोल करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉपर यूज़ कैसे हो पाएगा उसके लिए हमने बनाया है। मतलब ये हमारा मैनमेड आइटम है, मैनमेड ऑब्जेक्ट हो जाएगा, तो हम लोग मैनमेड वाले बबल को फिल कर देते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अब नेक्स्ट इमेज को आइडेंटिफाई करते हैं। बताइए which one is the next image? This is a ring. हम लोग अपने फिंगर्स में वियर करते हैं ना रिंग को, तो हम लोग इसे क्या कहेंगे बेटा? रिंग। अब बताइए रिंग अपना इंट्रोडक्शन कैसे देगा? तो रिंग क्या कहेगा? रिंग कहेगा I am a, I am a ring, R I N G, ring, I am a ring. अब बताइए रिंग जो है वो किसका क्रिएशन है? नेचुरल क्रिएशन है या मैनमेड क्रिएशन है? नेचर ने डिजाइन किया है मैन या मैन ने डिजाइन किया है? तो नेचुरली आप सबको पता है ये मैन ने खुद के लिए डिजाइन किया है ताकि वो खुद को, खुद को इन सब चीज़ों का, खुद जो है इन सब चीज़ों को वियर करके गुड लुकिंग बन सके ना। ये गुड लुकिंग के लिए है ना। हम लोग, अ, अपने अगर हैंड्स को गुड लुक बनाना होता है, हमें हमारे हैंड्स को बहुत अच्छा सा दिखना होता है, तो हम लोग क्या अपने फिंगर्स में क्या वियर करते हैं? रिंग्स को वियर करते हैं ना। तो नेचर ने नहीं बनाया है, ये मैन ने बनाया है। चलिए तो हम लोग इसको मैन वाला जो बबल है इसको हम लोग फिल कर देते हैं। ये हमने मैन वाला बबल ये फिल कर दिया। चलिए नेक्स्ट, अब आइटम को आइडेंटिफाई करते हैं हम लोग। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही फेवरेट, मेरा तो फेवरेट आई थिंक आपका भी होगा, आपके घरों में भी है और मेरे पास भी बहुत सारे हैं। बताओ क्या है? Teddy bear. What is this? This is, this is a teddy bear. How can a teddy bear introduce itself? How can a teddy bear introduce itself? कैसे बोलेगा बताओ, कैसे बोलेगा बेटा? I am a teddy bear, B E A R, bear. I am a teddy bear. Okay, I am a teddy bear. चलिए, now tell me, is a teddy bear natural or man-made? Natural creation है ये टेडी बियर या मैन मेड क्रिएशन है? किसने बनाया है? तो 101% बेटा it's an artificial object ना। ये छोटे-छोटे बच्चों को, आ, एंटरटेन करने के लिए एक बहुत ही स्पेशल टॉय है ना। तो ये नेचुरल नहीं है, it is a man made toy, it is a man made toy. तो हम लोग इसको क्या कहेंगे? मैन मेड है, और हम लोगों ने मैन मेड वाला बबल फिल कर दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब हम इमेज को आइडेंटिफाई करते हैं। बताइए क्या है ये इमेज? ये बॉय है, दिस इज अ बॉय। तो कैसे बोलेगा बॉय बेटा अपना introduction? I am a, I am a boy, B O Y, I am a boy and full stop, I am a boy. अब बताइए बॉय नेचुरल है कि मैन मेड है? तो 101% हमें, हम सबको सिर्फ और सिर्फ गॉड ने बनाया है, नेचर ने बनाया है, इस बॉय को भी नेचर ने बनाया है, इसलिए बॉय क्या हो गया? नेचुरल। बॉय क्या हो गया? नेचुरल ऑब्जेक्ट है बॉय, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट आइटम्स को हम आइडेंटिफाई करते हैं। कौन सा आइटम दिख रहा है बेटा हमारे सामने? हम लोग बहुत ही फेव-, हमारा फेवरेट भी है, हम लोग बहुत ही फॉन्ड ऑफ इसको, इसके बड़े फॉन्ड ऑफ होते हैं ना, बड़े शौकीन होता है आइसक्रीम खाने के। हम लोग समर वेकेशंस में ये आइटम्स को बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं ना, ठीक है ना। तो बताइए क्या है ये? This is an ice cream, this is an ice cream. चलिए अब आइसक्रीम अपना इंट्रोडक्शन कैसे देगा बताओ तो जरा आप सब लोग बेटा बता दीजिए कैसे कहेगा? I am an, I am an ice cream, ice, ice cream, C R E A M, I am ice cream ना, आइसक्रीम। अब बताया आइसक्रीम नेचर ने बनाया कि मैन ने बनाया? तो 101% ये तो हमने खुद के लिए ही बनाया बेटा, हमने खुद के लिए बनाया। मतलब ये क्या है? It is a man made object. Okay, so in this manner I have finished this page how to solve, हाँ, which, what was the number of this page? It is 8. So in this manner you can try to solve the next pages, and if any doubt is there to identify or to do or to mm, know the way or method to, uh, solve these all pages, then once again you repeat my video to see ना। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक आप इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिए। Okay, bye.